नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. आज bihar में कैबिनेट विस्तार का मंगल दिन था और कैबिनेट विस्तार में जेडीयू कोटे से आठ और भाजपा कोटे से नौ मंत्रियों ने शपथ ली। लेकिन इन सब के बीच जेडीयू कोटे से जो सबसे ज्यादा नाम चर्चा में है वो है Sunil Kumar का, जो गोपालगंज से भोरे विधानसभा क्षेत्र के विधायक हैं। वो इसलिए क्योंकि छह महीने पहले ही उन्होंने पुलिस सेवा से रिटायरमेंट ली थी और नीतीश कुमार की तरफ से उन्हें मंत्री पद दिया गया है। लेकिन इन सब के बीच उन्हीं के बैच से रहे पूर्व डीजीपी Gupteshwar Pandey एक बार फिर से मुंह ताकते रह गए। क्या है पूरी खबर, आपको विस्तार में बताते हैं। bihar में Nitish Cabinet का विस्तार हो गया है। कैबिनेट विस्तार में बीजेपी कोटे से नौ और जेडीयू कोटे से आठ मंत्रियों ने शपथ ली है। इसमें एक नाम जो सबसे ज्यादा चर्चित है वो है गोपालगंज जिले के भोरे सीट से जेडीयू के विधायक Sunil Kumar का। Sunil Kumar ने छह महीने पहले ही पुलिस सेवा से रिटायरमेंट ली और उसके बाद जेडीयू की सदस्यता ग्रहण की थी। अब उन्हें नीतीश कुमार ने मंत्री बना दिया है। वहीं उनके बैच के ही अधिकारी रहे पूर्व डीजीपी Gupteshwar Pandey देखते रह गए। दरअसल Sunil Kumar bihar पुलिस के एडीजी रहे हैं। साथ ही उनकी गिनती तेज तरार आईपीएस अधिकारियों में होती रही है। वह bihar पुलिस में कई ऊंचे ओहदे पर रहे हैं। उन्नीस सौ सत्तासी बैच के IPS Sunil Kumar पुलिस की नौकरी से इकतीस जुलाई दो हज़ार बीस को रिटायर हुए थे। रिटायर होने के बाद यानी उनतीस अगस्त दो हज़ार बीस को उन्होंने जेडीयू की सदस्यता ग्रहण की थी। वह patna में सांसद ललन सिंह की मौजूदगी में जेडीयू में शामिल हुए थे। जेडीयू में शामिल होने के तीन महीने बाद ही उन्हें गोपालगंज के सुरक्षित भोरे से टिकट मिल गया। भोरे से Sunil Kumar के बड़े भाई अनिल कुमार ही कांग्रेस से विधायक थे। इस बार यह सीट माले के खाते में चली गई थी। इसके बाद अनिल कुमार को टिकट नहीं मिला। जेडीयू ने इस सुरक्षित सीट से पूर्व IPS Sunil Kumar को मैदान में उतार दिया और उन्होंने चुनाव में जीत हासिल की। विधायक बनने के बाद जेडीयू के पूर्व IPS Sunil Kumar को बड़ी जिम्मेदारी दी है। भोरे से जेडीयू विधायक और पूर्व IPS Sunil Kumar ने मंत्री पद की शपथ ली है। सरकारी सेवा में रहते हुए Sunil Kumar नीतीश कुमार के करीबी अधिकारियों में से एक थे। साथ ही उनका नाम विवादों से दूर रहा है। नीतीश कुमार ने Sunil Kumar को मौका देकर दलित राजनीति को साधने का काम किया है। वहीं अगर Gupteshwar Pandey की बात की जाए तो Sunil Kumar और Gupteshwar Pandey उन्नीस सौ सतासी बैच के ही आईपीएस अधिकारी हैं। Gupteshwar Pandey सुशांत सिंह राजपूत केस में काफी सुर्खियों में रहे थे। बाईस सितंबर दो हज़ार बीस को सरकारी सेवा में वीआरएस लेकर उन्होंने सबको चौंका दिया था। वीआरएस लेने के बाद पांच दिन बाद सत्ताईस सितंबर दो हज़ार बीस को उन्होंने जेडीयू की सदस्यता ग्रहण की थी। उसके बाद कयास लगाए जा रहे थे कि वो चुनाव लड़ेंगे। Pandey जी बक्सर सीट से कथित रूप से पर्चा खरीद रहे थे, लेकिन उन्हें टिकट नहीं मिले। उसके बाद कई बार कयास लगाए गए कि उन्हें एमएलसी बनाया जा सकता है, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। अब उनके ही साथी को नीतीश कुमार ने अपने कैबिनेट में जगह दे दी है और Pandey जी एक बार फिर से मुंह ताकते रह गए हैं। तो बाईस सितंबर को Gupteshwar Pandey ने वीआरएस देकर सबको चौंका दिया था और जेडीयू की सदस्यता ग्रहण की थी, जिसके बाद से इस बात के भी कयास लगाए गए कि उन्हें विधानसभा चुनाव बक्सर सीट से लड़ने दिया जाएगा, लेकिन वहां भी वो चुनाव नहीं लड़ पाए और उसके बाद से इस बात के कयास लगातार bihar के सियासी गलियारों में हो रहे थे कि Gupteshwar Pandey को एमएलसी की एक सीट दी जाएगी, लेकिन वो भी उन्हें नहीं मिला, बल्कि उनके ही साथी Sunil Kumar को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मंत्री पद दिया गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।